हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे सभी pensioners और केंद्रीय कर्मचारियों के लिए जो कैबिनेट मीटिंग हुई है, उसमें जो बड़े फैसले लिए गए हैं, उसके बारे में बात करेंगे। कैबिनेट मीटिंग में जो है, अभी जो भी केंद्रीय कर्मचारी और pensioners के जो इम्पोर्टेंट डिमांड्स हैं, उसके ऊपर डिस्कशन हुआ है और इसमें से जो मेन मेन जो इम्पोर्टेंट बात है, उसमें सबसे पहले जो है जुलाई से जो है 38 परसेंट एरियर देने की बात की। इसके अलावा दोस्तों और भी इसमें डिस्कशन हुए हैं जो कि हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं आज के इस इम्पोर्टेंट अपडेट के बारे में। दोस्तों अगर चैनल पर आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। दोस्तों अभी कैबिनेट की मीटिंग में बहुत सारे मुद्दे उठाए गए हैं, जिसमें कि फिटमेंट फैक्टर को जो है 3.67 बढ़ाने की बात की गई है और 8th pay commission को किस तरीके से इम्प्लीमेंट करना है, ऑटोमेटिक पे रिवीजन करना है या फिटमेंट फैक्टर को बढ़ा के जो है, या इसके अलावा दोस्तों एक और भी चर्चा चल रही है जिसमें कि जो है जो पे कमीशन है वो ना लगा के जो है अपने आप ही 10 साल में पे को बढ़ोतरी करने के, तो ये सारे तमाम मुद्दे दोस्तों भी बात की जा रही है। और इसके अलावा एक और बात जो कि डिस्कस हुआ है वो है 18 माह का एरियर जो कि काफ़ी टाइम से पेंडिंग है, उसको देने की बात चल रही है। तो अभी मीटिंग के जो ऑर्डर्स हैं वो अभी तक नहीं है, जैसे ही वो मीटिंग का ऑर्डर आते हैं उसके बाद से हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे, बट इन सब मामलों पर डिस्कशन चालू हो चुका है। और इसमें जो मेन जो है 38 परसेंट डी ए जो है वो जल्दी उसका अनाउंसमेंट हो जाएगा और इसमें जो है एरियर के साथ मिलेगा जुलाई से। 3.67 फिटमेंट फैक्टर से जो है सैलरी में काफ़ी बढ़ोतरी होगी क्योंकि ये मल्टीप्लाइंग फैक्टर होता है। और 8th pay commission की तैयारी शुरू हो चुकी है, उसमें क्या क्या किस किस तरीके से जो है बढ़ाना है उसके बारे में डिस्कस चल रहा है। दोस्तों ये था आज का इम्पोर्टेंट अपडेट सभी pensioners के लिए और केंद्रीय कर्मचारियों के लिए। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.